वेलकम टू माई चैनल लेर्ण विद एस्टडी दोस्तों दिस इज दफ प्रीबियस एयर सीरी चाहे आप एससी सीजेल की प्रिप्रेशन कर रहे हों सीपियो की रेलवे की या सीजेशल की या एम्टियस की रेशियो एंड प्रपोर्शन बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है यह है रेशियन प्रपोर्शन का पार्ट पोर इससे पहले हमने पार्ट वन से लेकर के पार्ट थ्री प्रोवाइट कर चुका हूँ जिसमें टोटल 30 कुश्चन करा चुका हूँ इस वीडियो में हम देखेंगे कुश्चन नमबर 31,2, कुश्चन नमबर 40 इसमें हम क्या कर 1999 से लेकर अब तक जितने हुए आयो हुए कोश्चन है सारे को कर रहे हैं इसके लगे जो हम बुक्स फॉलो कर रहे हैं इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है आप मेरे प्लेलिस्ट सेक्षन में जाके यह करने के बाद आपको नंबर सिस्टम में कोई प्रोब्लम नहीं जाएगी and again percentage भी complete हो चुका है 341 question मैंने complete कराया हूँ part 1 से लेकर के part 25 में तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ से देख सकते हैं जो हमारा running topic चल रहा है वो है ratio and proportion जिसमें हमारा target है 268 question पूरा complete कराने वाला हूँ इस video का target है 500 likes का अगर आप achieve करना चाते हैं इस likes को अगर हमें motivate करना चाते हैं तो आप like कर सकते हैं it's your choice अगर जो लोग telegram channel पे join नहीं है इस video के comments box में आपको link मिल जाएगी वहाँ से join कर लेंगे तो आपको वहाँ पे कोई भी वी वीडियो की notification कोई भी वीडियो आपको वहाँ पे easily मिल जाती है तो आप वहाँ पे join कर सकते हैं जो लोगों को इधर आ रहा है link के through वो 7300 plus math telegram apps open करें यह telegram apps open करने के बाद 7300 plus math search करें वहाँ पे books की photo लगी हुई है वहाँ से आप join कर सकते हैं चलिए देर नहीं करते हैं हमें start करते है question number 31 in a ly the ratio of copper and zinc is 5 is to 2 question कहाज़ा है कोई एक ly, ly का मंदब क्या होता है मिसर धातू, मिसर धातू क्या होता है metal और non metal से मिलकर बना होता है तो copper और zinc का ratio क्या दिया गया है 5 is to 2 आगे बढ़ते हैं if 1.250 kg of zinc is mixed with 17 kg 500 gram of ly यानि कि कहा क्या जा रहा है कि कोई देखो कोई zinc है, zinc को mix करना है किसके साथ, ly के साथ mix करना है यानि मिसर धातू के साथ mix करना है, zinc कितना है बोला गया है 1.250 kg और ly कितना है, 17 kg 500 gram यह कहा गया है, तो question कहा गया है then the ratio of copper and zinc will be देखे द्यान से, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ copper और zinc का ratio दिया गया है यहाँ पे, कितना दिया गया है, 5 is to 2 no doubt, अब आपको पता है कि copper और zinc मिला के क्या बनेगा, मिसर धातू यानि मैं बोलू 5 और 2 कितना हो गया, 7 unit 7 unit की value question में कितनी दिगे, ly की value कितनी दिगे, 17 kg 500 gram 17 kg है, 500 gram को kg में convert करूं, kg में तो 1000 से भाग दू, यानि कितना हो गया, 1 by 2 17 सही 1 upon 2 का मतलब कितना हो गया, 17 unit 35 by 2 kg यानि हमने लिख लिया इसको पूरा kg में, तो टोटल इधर कितना है, रेशियो में 7 unit इधर ly, तोटल ly, यानि दोनों मिलके ly बन जाएंगे, copper और zinc, तो ly कितना है, 35 by 2 kg के बराबर अब आगे बढ़ते हैं, तो एक unit किस के बराबर होगा, 7, 5, 35, एक unit 5 by 2 kg के बराबर तो हम लिका लें, देखो copper कितना है, 5 unit, तो copper क्या हो जाएगा, 5 unit तो एक unit की value इतना kg, तो 5 unit की value 5 into 5 by 2, that means 25 by 2 kg आगे बढ़ते हैं, zinc कितना unit है, 2 unit, तो zinc कितना unit है, 2 unit, तो 2 into, एक unit की value इतना kg, तो 2 into 5 by 2 kg, यानि कितना होगा, cancel होके 5 kg, हमने दोनों लिका लिया, लेकिन, अब देखिए बताओ, copper starting में इतना था, zinc इतना था, इतना इतना kg था, लेकिन अब बताओ कि zinc और extra कितना है, zinc इतना और mix करना है, यानि पहले zinc इतना था, 5 kg, नया zinc कितना बन जाएगा, नया zinc 5 प्लस, ये कितना है, 1.250 kg, यानि क्या मैं बोलू, 6.250 kg, अब ये देखो, ये धाइसो ग्राम है न, देखो, मैं 6 को ऐसे ही, देखो, मैंने आपको बताया था, कि fraction को अलग लिखो, integer को अलग, ये लिखोगे, धाइसो अपन क्या लिखोगे, अगर इसको ग्राम में कनवर्ट करना चाते, तो 1000 से भाग, और वैसे भी डेसिमल है, इसको लिख सकता हूँ, 6.0,250 लिख सकता हूँ, तो ये धाइसो अपन 1000 होगे, यानि 1 by 4, यानि कितना होगे है ये, हमसे पूछा क्या गया है, then copper to zinc ratio, copper by zinc का रेसियो पूछा गया है, copper कितना है, देखो, 25 by 2, zinc कितना है, 25 upon 4, देखो, ये 4 उपर चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 25 into 4 upon, 25 into 2, cancel हो गया है, यानि कितना हो गया, 2 by 1, यानि copper by zinc कितना हो गया, 2 is to 1, यानि copper और zinc का रेसियो क्य हो गया 2 is to 1 यह question अच्छा question था actual में यह question क्या है actual में mixing का question है अगर मैं बोलूं तो mixture and allegation mixing to quantity को mix करना mixture and allegation में भी हो सकता था यह question और 70 days देखो मैं आपको एक चीज बात बतना चाहता हूं कि 70 days course में सारा concept जो मैं ले रहा हूं 70 days course से ले रहा हूं इस वीडियो के last में मैं बता दूँगा कि 70 days course क्या है और कैसे जोईन करना है चलिए question number 32 देखते हैं question number 32 क्या कहा गया है a mixture contain sprit and water in the ratio 3 is to 2 कोई एक mixture है लो मैं डाइग्राम के थूँ दिखा देता हूं लेकिन examen diagram बनाने की नीड नहीं है कोई एक mixture है इसमें क्या है isprit और water का ratio कितना दिया गया है three is to 2 चलिए आगे बढ़ते हैं क्या कहता रहा है if concentration of three liter more sprit than water यानी क्या कहा गया इसमें जो concentration है वो water से 3 liter ज़ादा है क्या कहा गया इस concentration 3 liter more sprit than water यानी जो sprit का concentration है वाटर से कितना ज़्यादा है, तीन लीटर ज़्यादा है, रेशियो में कितना ज़्यादा है, देखो, वाटर से इस्परिट का कंसेंट्रेशन रेशियो में कितना ज़्यादा है, वन यूनिट, और एक्चुल में कितना ज़्यादा है, थ्री लीटर के बराबर, तो वन यू L4 मैंने क्या लिका L4 लिटर तो option number D is the right answer सारे question आपके से सी exam प्री और मेंस में पूछे गए है चलिए next question पे आते है question number 33 क्या कहा गया है देखे गए ध्यान से 33 कहा गया if income of A, B, C in the ratio इतना income का ratio कितना दिया गया है A, B और C 3 है income का ratio दिया गया है 7 is to 9 is to 12 आगे बढ़ते हैं and the spending are 8 is to 9 is to 15 spending मतलब क्या खर्चा खर्चा को क्या बोलते हैं expenditure, expenditure का ratio कितना दिया गया 8 is to 9 is to 15 आगे बढ़ते हैं A saves one fourth of his income A जो है save कर रहा है one fourth A जो है save कर रहा है A के बारे में A की saving दे गई है मैं A S लिख देता हूँ A की saving दी गई है one fourth of किसका अपने income का यानि A income का अपने income का क्या कर रहा है one fourth save कर रहा है then the saving of A, B, C in the ratio यानि कि saving of A saving of B and saving of C पूछा गया यानि बचचत A का बचचत B का बचचत और C का budget का ratio पूछा गया यह question जो कहा गया था language में कहा गया था उसको मैंने इस form में convert कर दिया और जो लोग हिंदी वाले students है वो हिंदी यहां से पढ़ सकते हैं अब चलिए देखिए अब आगे बढ़ते हैं यहां पे क्योंकि already X मान चुके हैं तो 8Y, 9Y and 15Y अब देखिए अब सारे लोगों को पता है कि income क्या होता है income होता है expenditure plus saving यानि कि I क्या होता है हिंदी में बोलें तो I क्या होता है खर्चा plus बच्चा ठीक है समझ में आ गया यह मैं already 70 days course में सारा concept already बता चुका हूँ again मैं repeat कर रहा हूँ जो लोग join नहीं किया वो join कर सकते है चलिए अब देखिए द्यान से तो हमें saving का ratio कहा गया saving क्या हो जाएगा income minus I minus E हो जाएगा saving चलो saving saving तीनों का क्या हो जाएगा income minus income minus income minus ये rzeczy क्या होगा यानी कि ये मिल जाएगा उसी तरह से इसमें से इसको घटाएगे तो क्या मिलेगा तो हमने directly मैंने कर दिया कि इसमें से 7X में से 8Y गटाओंगा तो saving मिल जाएगा यानी यहीं बोला गया 7X minus 8Y क्या होगा तो सबसे पहले X और Y हमें पता होना चाहिए न अब X और Y के लिए देखिए हमारे पास information यहाँ पे दिया देखिए दियान से क्या दिया गए A S Y equal to A की saving A की saving क्या देगे 1 by 4th into A का income A का income कितना है 7X यानि A की saving पता चल गई कितनी है 7X by 4 अब देखो मैं यहीं से करने जा रहा हूँ A की saving A का income कितना है income क्या होता है income होता है expenditure plus saving income A का income 7X expenditure A का कितना है 8Y A का expenditure कितना है यापे 8Y और A का saving कितना है हमने अभी लिकाल दिया 7X by 4 इसको मैं इधर लेके जाता हूँ 7X common जगा 1 minus 1 by 4 3 by 4 मैंने directly लिख दिया ठीक है आप देखो मैंने क्या क्या 7X common कर लिया तो 1 minus 1 by 4 हो जाएगा इधर जाएगा तो minus होगा तो 3 by 4 is equal to क्या हो गया 8Y अब देखिए मैंने क्या लिखा 20 मैं इसको करूँ तो 21X is equal to 32Y यानि कि X by Y is equal to 32 upon 21 हमने यहां से ला दिया यानि X की value पता चल गई 32 है और Y की value कितनी है 21 हमसे पूछा क्या गया है A और B की saving अब देखो आपको देखो तो अब बताओ मैं घटाना है 7X minus 8Y यानि A की saving कितनी होगी 7X minus 8Y क्योंकि यहाँ पे income minus expenditure ही saving होता है तो 7 into X की value कितनी है 32 minus 8 into Y की value कितनी है 21 एक तो तरीका क्या है इसको multiply करो multiply करोगे तो देखो कितना हो जगा 721, 14, 27 की 21 से 22 minus 8, 821, 16 अगर मैं इसको घटा हूँगा तो 8, 6, 14 और यह बच्चा कितना 11, 6, 5, 11 यानि A की saving का ratio कितना है A की saving कितना है 56 तो 56 किसी option में है पहला यहां पे 56 है 69 तो हो नहीं सकता 99 होई नहीं सकता 99 होई नहीं सकता यानि answer हमारा आ चुका लेकिन अगर फिर भी लिकालना है B की भी लिकालना है तो B का कहां से लिक लेगा यहां से 9X minus 9Y यानि की B की saving क्या होगी Now common कर लो X minus Y यानि की 9 into X X कितना है 32 है और Y कितना है 21 यानि 32 minus 21 यानि की 9 into कितना हो गया यह 11 हो गया 32 minus 21 11 है यानि की 99 A का 56 है B का 99 अगर आप C का लिकालना चाहते हो देखिए लियान से C का तो C का कैसे करोगे वहीं 12X minus 15Y 12X minus 15Y इसको जब solve करोगे X की value 32 और ये रखके तो आपका कितना हो जाएगा आ जाएगा आपको 69 आ जाएगा तो ratio क्या हो जाएगा 56 is to A की ratio 56 B का कितना है 99 और C का कितना है 69 लेकिन आपको exam में ये finally तक नहीं करना जैसे ही आपने A में देखा था 56 answer आ गया था यहीं से आ गया था No need to check ठीक है लेकिन मैंने फिर भी आपको पूरा solve करके बता दिया कि किस तरह से आपको करना है लेकिन exam point of view से यहीं से आपका answer आ गया था A की value आई थी वहीं से आपका पता चल गया था 69 हो नहीं सकता 99 हो यहीं सकता 99 हो यहीं सकता चले next question पर आते हैं next question कहा गया है question number 34 question number 34 क्या क्या आ गया 378 coins को बांटना है देखो हमारे पास 378 coins पड़ा है यानि इतने सिख्के हैं हमारे पास consist of 1 रूपी 50 पैसा and 25 पैसा इसमें कौन कौन सा include है consist है एक रूपे का नोट एक रूपे के सिख्के है 50 पैसे के सिख्के है और 25 पैसे के सिख्के है ठीक है आगे बढ़ते है and whose value are ratio value दिया गया है value दिया गया है उसका कितना है 13 is to 11 is to क्या है 7 question का ज़रा find the number of 50 पैसे coin वाले के कितने number होंगे तो देखो सबसे पहले मैं बता दू number of coins लिकालना है number of coins लिकालना है तो जो रूपीज दिया गया है देखो दिया हमसे दो तरीका होता है अगर यहाँ पे coins दिया गया है finally तो हमें number of coins find out करना है ठीक है अगर यहाँ पे रूपीया दिया होता तो हम रूपीया find out करते क्योंकि हम तभी equate कर सकते हैं अब देखे दियान से coins find out करना है तो बताओ एक रूपय एक रूपया वाला कितने coins है देखो दियान से देखेगा दियान से मैं क्या बोलना चाहता हूँ जो value दी गई है उससे हम क्या करेंगे rupees को divide करेंगे ठीक है लेकिन अगर हमें rupees लिकालना ठीक है यहाँ तक clear हो गया चलो अगर हमें number of coins का लिकालना है तो छोड़ दो इसको मैं बता ही देता हूँ आपको number of coins कैसे लिकालोगे ध्यान से लिखना क्या है 13 है यह 13 है यह क्या है 13 को सारे को रुपए में कर दो इसका रुपए में करूँगा तो 1 by 2 हो जाएगा इसको रुपए में करूँगा तो 1 by 4 आएगा तो सारे को रुपए में करूँगा तो यह divide कर देते हैं इसको इससे divide करेंगे number of points लिकालने के लिए अब आगे बढ़ते हैं इसको मेरे को करना है तो क्या करोगे चलो इसको तो हमने हो गया दूसरे वाले को करोगे तो क्या करोगे 50 मैं direct करना चाता हू 50 divided by 1 by 2 और इसको करोगे तो क्या करोगे 7 divided by 1 by 4 यानि यह कितना हो जाएगा 13 यह कितना हो जाएगा सोरी 50 नहीं है न 11 है वैलू कितनी है 11 11 उपर 2 multiply हो जाएगा 22 और यह कितना हो जाएगा 7 उपर जाके 4 multiply हो जाएगा 28 यानि number of coins का यह क्या आगया ratio आगया लेकिन अगर number of coins का ratio आगया तो आपको पता है न किस तरह से में करेंगे चलो इसको value ही समझ लो एक तरफ से ratio नहीं समझना है तो value समझ लो आपके मर्ज यह देखो दो तरीका है मैं आपको समझाएं देता हूँ आपके देखिए ध्यान से अगर मैं बोलू यह कितना हो गया 13 यह कितना हो गया 22 और यह कितना हो गया 28 ठीक है अब देखिए मैं क्या बोलना चाहता हूँ आपको ध्यान से देखिएगा मैं क्या बोलना चाहता हूँ अगर मैं number of coins को ये ratio में आया अगर मैं इसको मानूँ तो क्या मानूँगा 13x 22x and 28x और total number of coins कितने हैं इतने यानि total को जोड़ूँ तो 13 ये जोड़ता हूँ 20, 20, 40, 10, 50 5, 10, 60 63x 63x की value कितनी दे गई है 378 ठीक है 63x की value इतनी दे गई है अब हमें क्या करना पड़ेगा अगर मैं करूँ इसको x की value लिकालता हूँ तो x की value लिकालने के लिए हम क्या करें इसको divide कर दें तो कितनी बार में जाए 6, 5, 6, 30 6 चा के 6 बार में चला जाएगा क्यूँ 68, 6 चा के 36 x की value 6 तो हमसे पूछा क्या गया है ध्यान से देखिए हमसे पूछा गया है 50 पैसे वाला कितने coins होंगे तो 50 पैसे वाला कौन सा है ये वाला है 22x x की value 6 आ गई तो 22x की value 22 into 6 that means 6 दो निबारा 6 दो निबारा यानि की 132 ठीक है इस तरह से आप कर सकते हो दूसरा अगर ये नहीं करना चाते थे आप directly बगी कर सकते 13 रूपए देखो value कितने 13 वो कितने सिक्के हैं एक रूपए वाला कितने सिक्के हैं 13 तो 13 into 1 अब देखो 11 11 है 11 unit है अब बताओ एक रूपए में 50 पैसे वाले कितने सिक्के होंगे 2 तो 2 से multiply direct करके यहाँ पे आ सकते थे देखो 7 unit 7 value है इसकी और कितने coins हैं एक रूपए वाले 1 by 4 25 पैसे में एक रूपए के कितने सिक्के आएंगे 4 यानि कि 7 into 4 तो भी आ जाता 13 is to 22 is to 28 आप यहाँ से भी directly लिकाल सकते थे तो आपको करने का तरीका आना चाहिए किस तरह से आपको question करना होता है चलिए next question पे आते हैं देखिएगा ध्यान से question क्या दिया गया है question दिया गया है आपसे दिया गया है A is to B का ratio दिया गया है 2 is to 3 B and C का ratio दिया गया है 4 is to 3 and C and D का ratio दिया गया है 2 is to 3 तो हमसे पूछा गया sum of share of B and D पहले हम combined लिकालने A is to B is to C is to D लिकालने तो इसके लिए सबसे मैं जो आसान method बताऊंगा ध्यान से देखिएगा इन दोनों में क्या common है B लेकिन यहाँ पे 3 है यहाँ पे 4 है इन दोनों को equal बनाने के लिए यहाँ पे 4 से multiply यहाँ पे क्या करूँ 3 से multiply तो A is to B is to C मिल जाएगा देखो क्या मिल गया है 4 दूनी 8 4 तिया 12 और यहाँ से भी 4 तिया 12 है 3 लिके 9 यह क्या मिल गया A is to B is to C लेकिन इसका काम तो हमने combine कर लिया अब बचा क्या C is to D C is to D क्या है 2 is to 3 अब देखो यहाँ पे चलो मैं यहाँ पे इस तरह से लिक देता हूँ आपको tension ना हो देखो हमने लिकाल लिया क्या 1 मिनट देखिएगा मैं अच्छे से लिख देता हूँ इसको एक जगा पे कि A is to B is to C का ratio कितना आगया 4 दूनी 8 4 तिया 12 और 4 तिया 9 हमारे पास दूसरा यह दिया गया C is to D C is to D कितना दिया गया 2 is to 3 तो अब क्या करोगे देखो यहां पे C दोनो carry 9 and here । तो यहां पे क्या करो 2 से multiply और यहां पे क्या करो 9 से multiply 8 इंटू 2 B की वहलू कितना आगई 12 इंटू 2 24 C की वहलू 9 इंटू 2 15 यहां से भी C की वहलू लिका लोगई तो भी 18 D की value 9 into 327 यानि हमारे पास ये value आ गई A is to B is to C is to D हमारे पास क्या आ गया A is to B is to C is to D का value 60 is to 24 is to 80 is to 27 अब हमारे पास देखिए क्या दिया गया है अब दिया गया कि इनको divide करना 34 मैं total जोडता हूँ इन सभी को जोडता हूँ देखो ध्यान से 24, 36, 10, 40, 40, 10, 50, 50, 20, 70, 70, 70, 80, 80, 80, 85 unit आ गया ये total उसकी value किसके बराबर है 3400 रुपए के तो एक unit की value कितनी है 17 से काटूँ 17, 85, 85, 72, 34 पांसे पांचो के 20 यानि एक unit की value 40 रुपए के बराबर आ गया हमसे पूछा क्या गया sum of share of B and D देखो हमसे पूछा गया है ये B है और ये D दोनों का sum का share तो 24 और 17 को जोड़ूँगा 24 और 17 को जोडता हूँ तो किना होगा 1 और 2 एक 3 एक 4 41 unit की value एक unit की value पता है तो 40 unit की value 41 into 40 यहीं होगा ना 41 into 40 अब 40 into 40 होगा तो क्या answer आजाएगा आप खुद देखिए 4, 4, 4, 16 16, 140 answer होगा मैंने कहीं mistake तो नहीं कर दिया बस ये देख लीजिएगा एक unit की value इतनी है हमसे पूछा गया है share of B and D B इतना है D इतना है तो क्या हो जाएगा 7, 4, 11, 2, 2, 4, 1, 5 यहां भी 51 होगा sorry for that 51, 51 तो 51 unit की value 4, 5, 20 यानि कि 2040 आएगा 2040 option number A is the right answer इस तरह से करना था यह वहला चीज़ आप नहीं करके आप directly भी लिकाल सकते थे देखो इस तरह से लिखा जाएगा A is to B, 2 is to 3 दिया गया B is to C, एक छोड़के इस तरह से लिख लेना 4 is to 3 C is to D, 2 is to 3 यह मैं 70 days course में कम्प्लीट करा हूँ किस तरह से में multiply करना पहले cross multiply कर लो तो 4 दूनी, 8 दूनी, 16 हो गया दूसरी बार इसको भूल जाओ अब बाकी जो बच गया उसको multiply करो तो क्या हो जगा 4, 3, 12, 12 दूनी, 24 आप directly लिकाल सकते अब इसको भूल जाओ जो बचा है अब इसको multiply करो 3 दूनी, 9 दूनी, 18 अब इसको भूल जाओ इस दू वाले को आप के बार cross कर लो तो 3 दून, 9, 9, 27 आप directly ये ना कर करके आप directly यहां से भी जा सकते थे ये भी एक method है और ये सारे method मैंने 70 days course में discuss किया हूँ तो जो लोग join नहीं किया वो join कर सकते ये ना करके आप directly यहां पे भी आ सकते थे चलिए, next question पे आते हैं next question दिया गया question number 36 देखे 36 क्या गरा है sum of इतनी rupees is divided among A, B, C कहा गया कि 370 rupees divide करना है किसके किसके बीच A, B and C के बीच दिया गया है A by B A और B का share B और C का share कितना दिया गया 3 is to 4 तो हमसे पूछा गया किसका है दिनद A share, A की value देखे हमारे पास दिया गया A is to B A by B भी कितना दिया गया 3 by 4 A by B कितना हो गया 3 by 4 B is to C B is to C भी कितना दिया गया 3 is to 4 तो मैं combine लिका लूँ A is to B is to C दो method मैंने बताया था क्या कि एक method है क्या कि इसको दोनों देखो B equal है तो यहां पे B 4 है यहां पे 3 है तो यहां पे क्या करनों तीन से multiply और यहां पे क्या करनों चार से multiply तो तितली के 9 B की value 4, 3, 12 B की value इधर से भी लोग है तो 4, 12 4, 4, 16 हमारे पास आगया यह A is to B is to C की value अब देखो दियान से एक चीज यहां पे और है यह क्या 3 ठीक है A is to B is to C की value मिल गई हमारे पास अब देखे एक चीज और बताना चाहता हूँ अगर आपको इस तरह से नहीं जाना तो A is to B कितना दिया गए था 3 is to 4 B is to C भी कितना दिया गए 3 is to 4 डिरेक्टली भी क्रोस मल्टिप्लाई करके लिकाल सकते थे 9 चार्थियां 12 4 चोग के 16 तो भी आजाता 9 is to 12 is to 12 यह भी ना करके अब डिरेक्टली यहां पे अब हमारे पास A, B, C का रेशियो मिल गया 9 is to 12 is to 16 हमसे पूछा गया है क्या A का सेर बताना है देखो एक तो तरीका क्या है अगर मैं आप होते तो क्या करोगे A का सेर पूछ रहा है ना तो टोटल जोडो पाले 16, 12 कितना हो गया 6, 2, 28, 28 और 9 कितना हो गया 37 37 यूनिट की भैलू कितनी दी गई है टोटल 370 रूपए तो एक यूनिट की भैलू कितनी हो गई 10 रूपए और एक यूनिट की भैलू 10 रूपए तमसे A का सेर, A का सेर कितना यूनिट है 9 यूनिट तो 9 into 10 that means 90 रूपई एक तो तरीका ये है चलो हमने कर लिया दूसरा, अगर मैं होता है एक जाम में तो इसको नहीं फोलो करता है पहले मैं देखता A का सेर पूछ रहा है A कितना है, 9 यानि 9 का multiple होगा यानि 9 से कटना चाहिए सारे answer को ये देखो नहीं कट रहा है, ये भी 9 से नहीं कटेगा ये भी नहीं कटेगा एक ही option कटेगा तो no need to get that type of thing अगर आपके option ही इस तरह से दिये गए तो ये option elimination process बे आना चाहिए तो math के लिए आपको दो चीज़े एक तो concept आना चाहिए दूसरा concept के साथ साथ logical approach भी आना चाहिए किस तरह से में option elimination सीखना है किस तरह से में unit digit का यूज करना ये सब चीज़ें आपके mind में चलती रहनी चाहिए चलिए next question पे आते है next question देखिए question क्या दिया गया है question number 37 question number 37 दिया गया है two number in the ratio two number का ratio कितना दिए गया है 17 is to 45 तो हम number मान ले क्या कि 17x and 45x अब आगे बढ़ते हैं one third of the smaller one third of the smaller is less than one fifth of the bigger by 15 देखो question कहा गया है one one कहा गया है कि one fifth of the bigger one fifth bigger कौन है बड़ा कौन है 45x less than less than का मतलब क्या कम है किस से one third of the smaller smaller कौन कितना है 17x और कितना less है कितना 15 चलो हमने जो question कहा था उसके according question बना लिया देन देख स्मालर नंबर इस्मालर नंबर ये वला नंबर पूछा गया है तो x की बैलू तो पता चल जा है अब देखो मैं काटोंगा तो ये कितना हो गया 9 9x-17x upon 3 is equal to 15 अब मैं LCM लोंगा तो कितना हो जाएगा 3 27x-17x is equal to 15 यानि ये कितना हो गया 10x is equal to ये इधर जाएगा तो 15 into 3 x की बैलू कितनी हो गई 15 into 3 upon 10 यानि x की बैलू की आगई 9 by 2 x की बैलू 9 by 2 आगई हमें smaller number पूछा गए तो smaller number कितना है 17x यानि 17 into 9 by 2 17 नावा कितना होता 113 by 2 2 से भाग करूँ तो 2 साते 14 2 6 के 12 2 5 2 6 के 12 देखो बचा कितना 1 सही 2 यानि 76 सही 1 upon 2 तो कौन सा answer हो जाएगा option number C is the right answer इस तरह से में question को करना होता है ये भी question सारे question से 6 exam में ही आये हुए है क्योंकि previous year series चल रही है question number 38 देखिए 38 को मैं 2 method से कराऊंगा पहले method पहला method देखते है देखिए द्यान से 45 liter mixture 45 liter mixture of milk and water in the ratio क्या दिया गया यानि कि 45 liter का क्या है mixture है उसमें milk और water का ratio कितना है 2 is to 1 आगे question का ज़रा when some quantity of water is added to becomes ये 1 is to 2 हो जाता है then the quantity of water be added कितना quantity water का देखिए सबसे पहले 45 liter है दोनों को मिलावा है 2 और 1 कितना unit हो गया 3 unit की value कितनी है 45 liter के बरावर तो 1 unit की value कितनी हो जाएगी 15 liter 1 unit की value 15 liter तो milk 2 unit है 1 unit की value 15 liter 2 unit की value 30 liter and 1 unit की value तो आपको पता है 15 liter और 30 पंदरा जोड़ोगे तो 45 liter यानि milk पता चल गया कि 30 liter है और water कितना है 15 liter है अब देखो क्या कहा गया है कि water कितना add किया जाए milk 30 liter है water कितना है 15 milk में कोई छलचा नहीं water में कितना add किया जाए हमने माल लेते है x add किया और ratio कितना बन जा रहा है milk और water का milk उपर milk है तो milk का ratio दिया गया 1 और water का 2 बस solve कर दें, x की ही भाई लूग कितना water add किया जाना है, हमने x water add किया, यही x लिकालना है, cross multiply कर लें, कितना होगे, 60 is equal to 15 plus x, x is equal to 60 minus 15, that means 45 liter, यहनी हमें कितना liter add करना पड़ेगा, अगर मैं बोलू, 45 liter water add करना पड़ेगा, इतना liter हमें water add करना पड़ेगा, यह था basic method, अब इस से कर सकते हैं, बहुती easily ratio method से, ratio method, पहले milk और water का ratio कितना था, 2 is to 1, बाद में कितना हो गया, 1 is to 2, यह हो गया न, अब देखे लिया हमें से, हमें क्या add करना है, water add करना है, तो milk का quantity same रहेगा, क्योंकि हमें water add करना है, यह milk is to water है, देखो, हमें water add करना है, milk में तो कोई छेर चाड़ने किये, यानि milk का quantity same, देखो, milk यहाँ पे 2 unit है, यहाँ पे 1 unit है, यानि milk को same करने के लिए, यहाँ भी 2 multiply कर दूँ, तो milk और water का ratio क्या मिल गया, 2 is to 1, 2 is to 2, यहाँ पे बन गया, 2 is to 1, 2 is to 2, अब देखे द्यान से, 2 is to 2, क्या हो जाएगा, यह फोर हो जाएगा न, क्योंकि 2 से multiply करना तो, अब देखे दियान से, milk का ratio, milk का quantity यहाँ भी दू, यहाँ पे दू, same कर दिये, कितना water add किये, 1 पहले था, अब कितना हो गया, 4, यानि 3 unit, इस 3 unit की value मिल जाए तो हमें एक question बन जाएगा, और starting में कित कितना लीटर है, 45 लीटर, देखो, starting वाला यह है, 2 और 1 कितना, 3 unit, 2, देखो, 2 और 1 कितना है, 3 unit, 3 unit की value, ध्यान से देखना, देखिएगा, दियान से, मैं क्या बोला, 3 unit की value कितनी है, 45 लीटर, 3 unit की value, 45 लीटर, एक unit की value, 15 लीटर, हमसे किया, कितना water add करना है, 3 unit, तो 15 into 3, that means 45 लीटर, इतना करने की जरूरत ही नहीं थी, देखो, यहीं से आ रहा था न, 2, 1, 3, 3 unit की value, कितना question में दिया गया, 45 लीटर हमें 3 unit की value पता करनी है, 45 लीटर क्या हो जाता है, answer directly, तो यह आपको ratio method भी आना चाहिए, चलिए, next question पर आते हैं, देखिए, यह question भी अच्छा question है, question number 39, 39 को सबसे पहले मैं basic method से बताऊंगा, after that इसको मैं बताऊंगा, ratio method से, देखिए question का आगए, a barrel contains a mixture of wine and water in the ratio 3 is to 1, अब देखिए, मैं इसको समझा रहा हूँ, कोई एक mixture है, लोजी, इसको एकदम practically दिखा रहा हूँ, देखिए दिया है, इसमें क्या है, wine and water का ratio क्या दिया गया है, 3 is to 1, ठीक है, अब question कहा जा रहा है, how much fraction of mixture must be drawn off and substituted by water so that the ratio of wine and water of the resultant mixture becomes 1 is to 1, question कहा गया है, पहले wine और water का ratio 3 is to 1 ठीक है, इसमें से कुछ mixture लिकाल दिया गया, कुछ mixture लिकाल दिया गया, देखो ध्यान से, जब भी अगर mixture लिक लेगा, अगर जो लोग मेरे mixture and allegation topic देखे होंगे, 70 days course में, मैंने वहाँ पर बताया था, let's suppose यहाँ पर volume भी है, इसमें से हम की दूद है, दूद में milk और water का ratio 3 is to 1 है, इसमें से कुछ दूद हमने गिरा दिया जमीन पे, तो भी milk और water का ratio क्या होगा, same ही होगा न, क्योंकि हमने दूद गिराया है, ना कि किसी में से milk लिकाला है, milk और water में से directly हमने दूद को गिराया, तो जब भी mixture लिक लेगा, तो उसका ratio कितना होगा वहीं हो जाएगा लेकिन volume तो घड़ जाएगा ना दूद की कमी तो हो जाएगी ना दूद की कमी कितनी हो जाएगी मालेते x liter हमने x mixture लिकाल दिया यानि b-x पहले volume भी था अब b-6 हो गया अब क्या कहा गया है कि जितना लिकाला गया है उसको किसे फिल करना है उसको water से add करना है यानि हम x water add करेंगे तो finally mixture में ratio wine and water का कितना बन जा रहा है 1 is to 1 यानि देखो b-x था फिर water हम x add करेंगे तो volume क्या हो जाएगा फिर वहीं इतना ही हो जाएगा अब देखो द्यान से हम लेते हैं यह basic approach में जा रहा हूँ देखो हमें कितना तो question करा गया है कि कितना water को बदलना पड़ा कितना mixture लिकालना x की value हमें चाहिए x की value कितना लिकालना नहीं पड़ी अब देखो यहाँ पे देखो हमने क्या replace किया water हमने add किया तो milk की quantity जितनी पहले इस container में थी उतनी ही इस container में है यहाँ पे देखो यहाँ पे milk की quantity को क्या हम करेंगे हम same करेंगे sorry that यहाँ पे milk नहीं वाइन की quantity क्योंकि हमने water add किया है न वाइन की quantity same करेंगे न वाइन की quantity same करेंगे तो wine कितना है three out of four b minus x यहाँ पे wine कितना है one कितने total में से दो और इसकी volume के add भी बस solve कर लें यहाँ से दो करेंट सिल हो गया तो कितना हो गया three b minus three x is equal to two b इस b को इधर ले के आता हूं तो b is equal to three x तो x की value क्या हो गई b by three यानि x की value क्या हो गई one by three into b लिख सकता हूं यानि की one third part हमने क्या लिका ला है volume से यहाँ से भी था x की value क्या गई वन बाई थर्ड भी यानि कितना हमने लिकाला one third हमने पार्ट लिकाल दिया तो answer क्या हो गया बी यह actual practical approach से मैंने समझाया था आपको अब इसका ratio approach से देखे ratio approach क्या हो यह तो एक method है देखे ratio approach क्या हम कैसे करेंगे question को ratio approach से देखे पहले wine and water का ratio पहले कितना है three is to one और दूसरे अब बाद में क्या हो रहा है mixture लिकालने के बाद water से replace करने के बाद one is to अब देखें ध्यान से हमें mixture लिकालना है water add करना है ना हमें मिक्चर लिकालना है वाटर एड करना है सबसे पहले मिक्चर लिकालना है और जितना लिकालना है वाटर एड करना है हमें वाटर एड करना है अगर हमें वाटर एड करना है तो सबसे पहले पहले मिक्चर लिकालना है तो मिक्चर देखो मिक्चर की क्वांटिटी यहा नाट तू से multiply करते हैं तो अब देखिए wine and water का ratio क्या आजाएगा wine and water इसमें हमसे multiply किया है इसमें आगर हम 1 से multiply करेंगे लेकिन इसमें 2 से multiply करेंगे तो क्या हो जागा 2 इस टू दू चलिए क्यों हमने कर은 मैं करूंगा तो मिक्जर चार यूनिट चार यूनिट क्य हम मिक्जर लिका लना है तो फहले क्वांटीटे मेक्जर का सेम कर दिए अब क्या कहा रहा है water add करना है यानि हमें water add करना है तो wine की quantity हमें same करनी पड़ेगी न हम water add कर रहे है ना की wine तो wine देखो यहाँ पे 3 unit है यहाँ पे 2 unit है तो wine की quantity same करने के लिए यहाँ पे 2 से multiply यहाँ पे 3 से multiply तो wine and water का ratio क्या आ जाएगा देखो wine and और टोटल वाइन एन वाटर अब कितने हो गए थे इतना यानि कि 4 divided by अगर कितना fraction लिका ला गया तो देखो 4 divided by total mixture कितने है 6 और 6 कितना हो गया 12 यानि यहां से भी आ जाएगा तो ये भी एक तरीका है question करने का ठीक है तो ratio method भी आना चाहिए और ये अगर आप पूरा concept सीखना चाहते हैं तो मेरा 70 days course जोईन कर लीजेगा इस वीडियो के लास में बता हूँगा सारे concept वहीं से मैं ले रहा हूँ सारा कुछ बता चुका हूँ वहाँ पर concept चलिए ये last question है इस वीडियो का question number 40 question number 40 क्या कहा गया है a man expends a parts of his income and saves a parts of it the ratio of income and saving is 26 is to income और saving का ratio कितना दिया गया है 26 into 3 आगे बढ़ते हैं if monthly income is इतना रूपी इंकम monthly कितना है 7 to 5 0 monthly income इतना है what is the amount of monthly saving यानि monthly saving क्या होगा अब देखे ब्यान से आपको पता है income क्या होता है expenditure plus saving यानि I क्या होता है खर्चा plus बचन तो देखो income इतना दिया गया अब income इन दोनों को मैं add करूँ 26 और 3 कितना हो गया 29 unit add किया तो ये income बनेगा क्योंकि income इन दोनों को add करने पे income और वो income कितना है seven two five zero के बराबर तो एक unit की value एक unit की value मैं इसको काटूं किसे काटूं 29 दूनी चला जाएगा 29 तीन तीन नतली से ताई तीन दूनी नहीं दो बार में जाएगा 29 दूनी फिर कितने बार में 29 पांचे 200 एक unit की value कितना आ गया 200 रूपय के बराबर क्योंकि monthly income रूपी में है तो हमसे पूछा गया है saving के बारे में saving कितना unit है तीन unit एक unit की value इतनी तो तीन unit की value 200 into 3 that means 750 रूपी जाने उसकी monthly saving monthly बचत monthly saving कितना था 750 तो option number C is the right answer ठीक है तो इस तरह से हमें question को करना होता है और question आसानी से बन जाएगा आपसे अब देखिए तो ऐसे question को हमने करा दिया अब मैं आपको बताने जा रहा हूं 70 days देखिए अगर आप चाहते हैं चलो 70 days course हम next वीडियो में बता देंगे कि 70 days course क्या है अगर आप join करना चाहते हैं तो आप join कर सकते हैं इस वीडियो का target है 500 likes का अगर आप 500 like करते हैं तो यह आपको series continue रहेगा और आप share भी कर सकते हैं अपने friends के पास thank you bye bye मिलते हम next part में कर एक सकते हैं